Jharkhand में भाजपा आने वाले दिनों में किसानों के मामले को लेकर हेमंत सरकार पर दबाव बढ़ाने वाली है। बीजेपी मानसून के आगमन और पैसे के इंतजार में बैठे किसानों के लिए धरना कार्यक्रम भी करेगी। झारखंड के सभी 17 जिलों के अध्यक्ष और जिला प्रभारियों की बैठक में इस मुद्दे को पार्टी ने उठाया। भाजपा प्रदेश कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में चली इस बैठक में पार्टी संगठन को और बेहतर किए जाने पर भी चर्चा हुई। इस बैठक में बीजेपी के कई बड़े नेता हाजिर हुए। इस बीच भाजपा की तरफ से कहा गया कि राज्य सरकार लगातार किसानों के हितों से खिलवाड़ कर रही है। न किसानों से धान की खरीद का पैसा उन्हें दिया जा रहा है और न ही कोई चुनावी वायदा पूरा किया जा रहा है। आपको बताया चलें कि भाजपा ने कहा कि 2 लाख के कर्ज माफी और किसानों को मुफ्त बिजली दिए जाने के सरकारी वायदा अब तक सिर्फ वायदा ही बना हुआ है। इस बीच दीपक प्रकाश ने पार्टी संगठन से जुड़े सदस्यों से कहा कि वो अपने अपने क्षेत्रों में लगातार किसानों के समर्थन में खड़े होकर ज़रूरी मदद करने का प्रयास करें। वहीं बैठक में 18 जून को किसानों की मांगों के समर्थन में खेतों में धरना दिए जाने के मसले पर भी चर्चा की गई। फिलहाल अब देखने वाली बात ये होगी कि केंद्र में बीजेपी की सरकार है, लेकिन किसानों के धरने के बावजूद उनकी मांगों पर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हो रही है। तो क्या राज्य में बीजेपी किसानों को अपने पाले में ला पाएगी? ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। ITP news room की रिपोर्ट।